So hey guys, welcome back to my new video. And Yo Yo Paaji के गाने together Forever को रिलीज हुए अब दो दिन हो चुके हैं और दो दिन के अंदर गाने के ऊपर 2.7 मिलियन व्यूज कंप्लीट हो चुके हैं। लेकिन सभी को पता है कि ये व्यूज काफी कम है। अब यो यो पाजी के इतने बढ़िया गाने के ऊपर इतने कम व्यूज आने के पीछे क्या रीजन है? मेनली तीन रीजन है जिनके बारे में अभी हम बात करने वाले हैं और डेफिनेटली आप लोग भी मेरे ओपिनियन से एग्री करने वाले हो। अगर आपको कोई और भी रीजन लगता है तो वो आप लोग कमेंट कर देना, लेकिन पहले वीडियो को पूरी देखना। ओके, तो पहले बात कर लेते हैं कि अब तक गाना कैसा परफॉर्म कर रहा है। तो together Forever सॉन्ग को रिलीज हुए अब तक दो दिन हो चुके हैं और दो दिन के अंदर गाने के ऊपर 2.7 मिलियन व्यूज कंप्लीट हो चुके हैं। साथ ही गाने के ऊपर तीन लाख सत्तर हजार से भी ज्यादा लाइक्स कंप्लीट हो चुके हैं। अगर व्यूज को देखा जाए तो इतने से व्यूज हनी सिंह के गाने के ऊपर एक या फिर दो घंटों के अंदर आराम से आ जाते हैं, लेकिन क्या हुआ कि इस गाने के ऊपर इतने कम व्यूज आई। अब मेरे पास कम व्यूज आने के मेनली तीन रीजन है, तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले रीजन के बारे में। तो सबसे पहला जो रीजन है वो है इस गाने को टी सीरीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर रिलीज ना करके Yo Yo Honey Singh के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर रिलीज किया गया। अब भले ही यो यो पाजी ने बहुत ही अच्छा गाना गा दिया हो, लेकिन यूट्यूब का एक एल्गोरिदम है, उसी के अकॉर्डिंग वो काम करता है। तो जैसा कि अब तक के जितने भी पॉपुलर सॉन्ग थे यो यो पाजी के, वो सारे टी सीरीज के ऊपर अपलोड किए गए। तो इस बार भी ये गाना अगर टी सीरीज के ऊपर रिलीज किया जाता तो ये गाना बहुत ही जल्दी जो Yo Yo Honey Singh की रियल ऑडियंस है, जो रियल फैन है, उनके पास बहुत ही जल्दी पहुंच जाता, उनके मोबाइल की स्क्रीन पर आ जाता, तो बहुत ही जल्दी लोग देखते और गाने के ऊपर व्यूज बढ़ जाते। क्योंकि Yo Yo Honey Singh के चैनल को सभी लोग नहीं जानते हैं, वो बस ये सोचते हैं कि यो यो पाजी का गाना टी सीरीज पर आएगा। सो ये है रीजन नंबर वन। अब बात करते हैं रीजन नंबर टू के बारे में, तो वो है नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ना। तो जब यो यो पाजी ने कमबैक किया था तब वो वाले गाने जैसे भी थे, फिर भी उन गानों के ऊपर आप लोग व्यूज देख सकते हो 100 मिलियन 200 मिलियन तक पार कर चुके हैं। लेकिन Yo Yo Honey Singh के उन गानों में इतना दम नहीं था, मतलब अच्छे थे लेकिन उस लेवल के नहीं थे जो कि लोग एक्सपेक्ट करते हैं। और जब अब Yo Yo Honey Singh ने इतनी मेहनत करके ये इतना अच्छा गाना बनाया, तब तक लोगों के दिमाग में ऐसा इम्पेक्ट आ चुका था कि यो यो पाजी के गाने अब वैसे नहीं आते हैं जैसे पहले आते थे। तो भले ये सॉन्ग उनके सामने जा भी रहा है, फिर भी कोई क्लिक नहीं कर रहा है। और इसके बाद तीसरा जो रीजन है वो है Yo Yo Honey Singh खुद। अब ये बात कहने का मेरा मतलब है कि Yo Yo Honey Singh social media के ऊपर बहुत कम एक्टिव रहते हैं। जैसा कि सभी को पता है कि Yo Yo Honey Singh का गाना जब भी आता है तो ऑलमोस्ट सभी पंजाबी सिंगर उनके गाने को शेयर करते हैं अपने INSTAGRAM पर, फेसबुक पर और जहां पर भी होते हैं। आपने भी देखा होगा, जैसे कि जस्सी गिल, इंदर चहाल, मनिंदर बुटर, एमी विर्क, मिलिंद गाबा, गुरु रंधावा और भी बहुत सारे बड़े बड़े पंजाबी सिंगर्स हैं जिन सभी के नाम अभी मैं नहीं ले रहा हूं, लेकिन बहुत सारे सिंगर हैं जिन्होंने यो यो पाजी के सभी गानों को शेयर किया था। लेकिन जब उनके गाने रिलीज होते हैं तब यो यो पाजी सभी को उतना सपोर्ट नहीं दिखाते हैं। मेरे कहने का मतलब यो यो पाजी सोशल मीडिया पर इतने एक्टिव नहीं रहते हैं, तो सभी के गानों को शेयर नहीं कर पाते हैं। और इसी वजह से जब इनके गाने भी अब रिलीज होते हैं तो सभी लोग शेयर नहीं करते हैं। अभी आपने देखा होगा कि together Forever सॉन्ग को बस गुरु रंधावा, इक्का और मिलिंद गावा, इन तीनों ने शेयर किया था। इसके अलावा किसी ने भी शेयर नहीं किया था। बड़े पंजाबी सिंगर्स की बात कर रहा हूँ। एंड इन छोटे छोटे पॉइंट से भी मुझे लगता है कि व्यूज के ऊपर काफी इंपैक्ट पड़ता है। अभी जो ये मैंने तीनों रीजन बताए थे वो मेरे खुद के ओपिनियन है, अब आपके कुछ और हो सकते हैं। अगर आप लोग भी मेरे ओपिनियन से एग्री करते हो तो कमेंट करो, और अगर आपके कुछ अलग ओपिनियन है तो वो भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हो। साथ ही जाने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना। और हाँ, INSTAGRAM पर भी अगर चाहो तो फॉलो कर लेना।